नमस्कार दोस्तों, मैं Soumyo Roy और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एलिगेटर और एवरेज डायरेक्शनल इंडेक्स के साथ trading करके बताऊंगा। मैं यहाँ पे थोड़ा Trend लाइन का यूज करूंगा और मैं आप लोगों को ये दिखाना चाहता हूं कि कैसे मैं बेसिकली एलिगेटर एंड एडीएक्स को यूज करता हूं, रीडिंग को कैसे मैं पकड़ता हूं, किस हिसाब से मैं ये जो दो indicators हैं, वेरी पावरफुल indicators, स्कैल्पिंग के लिए यूज करता हूं मैं स्पेसिफिकली। मोमेंटम trading में भी हम लोग यूज कर सकते हैं, ऐसा बात नहीं है कि नहीं कर सकते हैं, लेकिन स्कैल्पिंग के लिए बहुत बढ़िया काम करता है एंड बहुत एक्यूरेट रीडिंग देता है। इसके बारे में बताऊंगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूं मेरा यूट्यूब मेंबर्स ओनली ग्रुप के बारे में। अगर आपको मेरा काम पसंद है, अगर आप मेरा काम को सपोर्ट करते हो, if you like my videos, if you are getting benefited from my trading signals, from my videos, from my articles, then you can go ahead and show your support and get this subscription at a flat rate of 1999 rupees. कभी भी आपको ये लगे कि you have learned enough and you don't need any more information, you can unsubscribe the same manually. ठीक है, तो चलिए देखते हैं। आप लोगों से बात करते करते मैंने पहला Trade ओपन किया है दो मिनट का 150 डॉलर्स का। चार्ट पे यहां पे आप लोगों को दिख रहा है कि 41 रीडिंग एडीएक्स दिखा रहा है, 25 माइनस डीआई एंड 19 रीडिंग दिखा रहा है हम लोगों को प्लस डीआई। साथ ही साथ आप लोग यहां पे देख सकते हैं कि एक Trend रिवर्सल यहां पे हुआ है, एक Trend में एक स्पेसिफिक चेंज हम लोगों को देखने को मिला है। और यहां पे मैंने Trade ओपन किया है और एक, एक मिनट का 150 डॉलर्स का मैंने इन्वेस्टमेंट किया है। अपवर्ड Trade मैंने ओपन किया है। टोटल तीन Trade, दो Trade मैंने ओपन किया है और यहां पे आप लोग देख रहे हैं कि दोनों का दोनों Trade अल्टीमेटली जो पहला Trade था मेरा वो मुझे पूरा का पूरा रिफंड मिला, मतलब नो profit नो गेन, जो पैसा मैंने इन्वेस्ट किया था वो पैसा मेरे पास रिफंड आया। ठीक है, यहां पे और एक Trend आप लोग देख सकते हैं, जो सेकंड Trade मैंने ओपन किया है वो मैंने ड्रैगन Trade ओपन किया है। स्कैल्पिंग हम लोग कर रहे हैं, जो सडन मूवमेंट है उसको पकड़ने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, तो थोड़ा वेट करते हैं, आठ सेकंड सात सेकंड ये कैंडल स्टिक को एक्सपायर होने देते हैं। हो सकता है कि ये कैंडल स्टिक एक्सपायरी के बाद यहाँ पे थोड़ा बहुत पुल बैक होगा। ये रहा और एक Trade मैंने ओपन किया है 150 डॉलर्स का ड्रैगन Trade. यूरो यूएसडी छोड़ के जीबीपी यूएसडी जाते हैं, देखते हैं कि अगर जीबीपी यूएसडी ज़्यादा स्टेबल है, जीबीपी यूएसडी में अगर उतना मूवमेंट नहीं है तो हम लोग जीबीपी यूएसडी पे Trade ओपन कर सकते हैं। थोड़ा देर वेट करते हैं। 33 का रीडिंग दिखा रहा है माइनस डी आई, 43 एडीएक्स, 11 दिखा रहा है प्लस डी आई। इसका मतलब यह है कि कॉन्क्रीट कोई हम लोग डिसीजन अभी ले नहीं सकते। कॉन्क्रीट डिसीजन के लिए हम लोगों को थोड़ा टाइम वेट करना पड़ेगा। तब तक ये Trade जो है इसको देखते हैं कि क्या इसका रिजल्ट आता है। यहां पे देखिए plus D I minus D I दोनों लगभग सेम रीडिंग हम लोगों को दे रहा है, लगभग सेम इंडिकेशंस आपके पास भी है, मेरे पास भी है। ठीक है, तो थोड़ा वेट करते हैं, देखते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है। ओ माय गॉड, यहाँ पे ओपनिंग कोट क्लोजिंग कोट चार पिप्स का डिफरेंस, यहाँ पे चार पिप का डिफरेंस। हाँ, okay, I will hold on. या तो दूसरा चार्ट पे हम लोग जाएंगे, ये अपॉर्चुनिटी हम लोग के पास है ही। यहाँ पे मैंने 450 डॉलर्स का ड्रैगन लिया है क्योंकि यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं minus D I thirty four and the line is moving north. उसके साथ साथ यहाँ पे एडीएक्स भी हम लोगों को बहुत अच्छा एक इंडिकेशन दे रहा है। यहाँ पे फोर फिफ्टी डॉलर्स का मैंने एक Trade ओपन किया है, आप लोग देख रहे हो। टोटल यहाँ पे थोड़ा कैलकुलेशन कर लेते हैं। ये रहा मेरा कैलकुलेशन, पहला Trade हम लोगों को रिफंड, दूसरा Trade profit, तीसरा Trade हम लोगों को वन फिफ्टी डॉलर्स का लॉस, चौथा Trade मैंने फोर फिफ्टी डॉलर्स का ओपन किया है। अभी भी 23 सेकंड्स का टाइम बचा हुआ है और Trade अभी भी चल रहा है। ठीक है, अभी भी we are on the market. ठीक है, अभी भी हम लोग आ, सही पोजीशन पे हैं। आठ सेकंड का टाइम बचा हुआ है, चार्ट मूविंग फेयरली साउथ, यहाँ पे बियरिश Trend हम लोगों को दिख रहा है और उसी के साथ साथ हम लोगों को यहाँ पे profit. ठीक है, तो ये है स्कैल्पिंग का मजा। आप इसी तरीके से देखिए कि यहाँ पे एक चैनल मैंने किसी टाइम पे लिया था, वही चैनल सेम चैनल यहाँ पे फॉलो हो रहा है। हम लोग इसको और भी एनलार्ज कर सकते हैं और सेम चैनल यहाँ पे आप लोग भी देखेंगे तो सेम चैनल यहाँ पे फॉलो हो रहा है। ये रहा, यहाँ पे हम लोग यहाँ पे दे सकते हैं, दैट्स इट। ठीक है दोस्तों, तो बहुत इजी है जब आप Horizontal Lines यूज करते हैं या Trend Lines यूज करते हैं और एलिगेटर और एवरेज डायरेक्शनल इंडेक्स को यूज करके जब आप trading करते हैं, स्कैल्पिंग के लिए स्पेसिफिकली आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाता है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट करना मत भूलिए। अगर आप पहली बारी मेरे यूट्यूब चैनल पे बता रहे हैं और आपके पास अभी भी trading अकाउंट नहीं है, लेकिन you feel interested to start trading, then पहला लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको यूज करके आप साइन अप कर सकते हैं। Register, get your free trading account and get your free trading account and get ten thousand demo balance. नीचे दूसरा लिंक जो है मेरा ओपन ग्रुप Sikho Trading का लिंक है और तीसरा जो लिंक है वो मेरा डायरेक्ट टेलीग्राम आईडी का लिंक है। अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई सुझाव है, कोई डाउट्स है, आप मुझे डायरेक्टली लिख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मुझे आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।